तरक दोगे वही मैं रहूंगा भागवत में दो-तीन जगे पर भक्तों की विशे में भगवान स्वेम कहते हैं कि मेरे भक्तों के लक्षन क्या है कोई और कहे तो एक बार को ना भी सुने स्वेम भगवान ही कह रहे हैं कि मेरे भक्त के लक्षन क्या है तो सुनने चाहिए न आज हम उनी भगतों के लक्षणों पर थोड़ी चर्चा करते हैं एक जगे तो कपिल देभूती समबाद में माता देभूती सामने बैठी है और भगवान कपिल से प्रश्ण कर रहे हैं तब माता कपिल ने भगवान से पूछा कि भगवन आपकी आराधन करने वाले भक्तों के गुण बताईए और फिर एक प्रश्ण और किया कि उन गुणों में ये भी बताईए आपको कौन सा प्रिय है तब भगवान ने चार प्रकार के भक्त बताए हैं यापर और इन चार प्रकार के भक्तों को हम लोग सुनें फिर एकातिस स्कंद में भगवान कृष्ण फिर चार प्रकार के भक्त बताते हैं उनके भी गुण सुनेंगे हम में कौन से लक्षण है ये खोजी है यहाँ पर ठाकुर जी कहते हैं बहुत सुन्दर बाद बहुत ध्यान से सुनना मया दिवुती माता सामने बेठी मा चार प्रकार के मेरे भक्त हैं तामस, राजस, सात्विक और चोथा है निरगुण इन चारों के लक्षण सुनिये और मुझे कौन सा प्रिय है वह भी सुनिये सबसे पहले ठाकुर जी तामस भक्त का विशे बताते हैं मा पहले भक्त का नाम है तामसी भक्त और वो भक्त कैसा होता है थोड़ी मद्दी रखो तामस भक्त कैसा अभि संधाय योहिंसाम मा जो मेरे पास केवल और केवल दंब से आता है दंब समझते हैं किसको कहते हैं दिखावा पाखड पाखंड को कहते हैं दंब पाखंड मतलब विश्वनात मंदर केवल इसलिए जा रहे हैं क्योंकि पडोसी भी गया है क्योंकि रिष्टेदार भी गया है तो उनको जाके हम दिखाँ मैं कि देखो हम भी आते हैं केवल इस भावना से मेरा दर्शन करने आया कि चार लोगों को पता चले कि मैं भी भक्त हूँ, मैं भी मंदर जाता हूँ दंभ भाव से आता है चार लोगों को केवल बताने के लिए और पूरे विश्व को दिखाने के लिए जाता है कि देखो मैं मंदर जा रहा हूँ दंभ और दूसरी बात मैया वो जब मुझे प्रणाम करता है ना तो प्रणाम करके केवल और केवल दूसरे की शिकायत मुझसे करता है ठाकुर जी उसका तो बड़ी करपा कर रखी आपने उसका तो सब काम बड़े बढ़िया चलने उसका तो ऐसा उसका तो यह इसका तो यह ऐसी स्थिति जिसकी है मया जो केवल दूसरे की शिकायतें लेकर के और दंभ के पाखंड के भाव से मेरे पास आता है इसको मैं ताम सी भक्त कहता हूँ अब देखो महादेव का भक्त रावन भी था पर रावन किस भाव से जाता था रावन दर्शन करने थोड़ी जाता था वो कैलाश पर जाता था वो कैलाश पर जाके जब देखता लंबी लाइन लग रही है देवताओं की चारों तरफ लोग खड़ें हाथ जोड़कर ये दर्शन करने के लिए जैसे इंदर घुसने लगा दूतों ने कहा लाइन में आओ तो रावन बोला अच्छा हम लाइन में आएंगे क्या तुम जानते नहीं हमकों दशानन अब ये विचार कर लो जो लोग मंदर जाते हैं और लाइन में लगा दिये जाएं तो उनको बड़ी अपनी अभेलना लगती है कि अरे तुम हमको पहचान ही नहीं बस एक बात बोलें सबसे ज़्यादा बिना लाइन के दर्शन महीं करता हूँ लेकिन एक बात बताओं मैं मैं जानमूच के नहीं करता ऐसा नहीं है कि जानमूच के कि भाई बिना लाइन के करें कोई ना कोई विवस्था बनी जाती है या तो मंदर अधिकारी पहचान जाते हैं या कोई पहचान जाता है तो फिर मिली जाते हैं दरशन हमको लेकिन कोई नहीं पहचानता तो फिर लाइन से ही जाना पड़ता है उस समय लेकिन ये भाव आता है कि यार ये अधिकारी हमको पहचान जाए तो ले जाए थोड़ा आगे उस समय मन में आता है कि भाई यही लक्षन तो भगमान कहते हैं यह तामसी भक्त का लक्षन है जो केवल और केवल अपने यश कीडती और केवल अपने अभिमान में मेरे सामने आता है मा और जो दूसरे की हिंसा की भावना से आता है नात मुझ पर किरपा भले ही मत करो लेकिन उस पर भी मत करो आप उस पर क्यों कर रहे हो मुझ पर नहीं कर रहे हो कोई बात नहीं उस पर क्यों कर रहे हो पर ऐसी भावना जो मेरे सामने रखता है मैया वो भक्त तो है विचारा लेकिन तामसी है मुझको बिल्कुल प्रिय नह तो उसकी भावना यह नहीं होती, मैं महादेव को देखूं, इसको यह होता, सब को पता चले कि मैं आया हूं, इसलिए वो ऐसी ऐसी द्वरी निकालता था इस लोकों की, एक शलोक हमने गाया, बड़ा प्रसिद दूआ महादेव का, रावन रिचित शलोक था, रावन यह से श यस्यास्ते ड्राड ड्राड डुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदु रामन आया है, श्लोक गारा है, शंगर जी के तो तुम मत आया करू, हम ही रोज आ जाया करेंगे लंका, वहीं दर्शन कर लिये, तुम यहां मत आया करू, गुरुदेव, यह तो बड़ी कृपा, मादेवी जाते थे रोज, रामन को दर्शन देने, काईबाद का ऐसी भक्ति किस काम की जहां तुमारे प्रियतम ही, तुमारे स्वामी ही कष्ट पा रहे हूँ, नए, मैया, यह तामसी भक्त का लक्षन है, जो मेरे सामने आकर के भी अपने अहम भाव का त्याग नहीं करता, अपने अहम में रहता है, कि मैं कुछ हूँ, यह शिती तब भी उसके मन में रहती है, ऐसा व्यक्तिताम सी है और वो मुझे प्रिया नहीं, ठाकूर जी के सामने, कई लोग आते हैं मेरे से मिलने, अब मैं तो एक साधारन बालक हूँ, वो मुझे से मिलने आते हैं, हम तो बहुत सोच के आये थे, क्या बोलेंगा, भूल गए, ठाकूर जी के सामने जाके भूल जाओ, कल आपको मैं किस भाव से बताओ, कल मैं नौकाव यार्ज सीधा भागा, विश्वनात, मैंने की पता नहीं अब कभ दर्शन हूँ, अभी चलो, हम गए, मंदर का पूरा प्रोटोकॉल पहचान गया, कल हमको, मैंने की जैर हो, ले ग पर हम दो ही रह गए, प्रोटोकॉल के पास बाकी के पांच-छे कहीं और चले गए, अब ये हमको ढूड़े, हम इनको ढूड़े में नहीं क्या हो गए, अब हम तो बिल्कुल मंदर के पास पहुँच गए, इतने में ये लोग भी अंदर आने लगे, उसी समय संकराचारी जी आये हुए थे, मंदर में पूजा आराधना कर रहे थे, ये पुलिस वालों से सीधे जाकर के बोले, अरे हम संकराचार जी के साथ आए, पुलिस वालों ने तुरंत दर्वाजे खुले, जल्दी जाओ भीतर, लोटते समय हमारे लिए प्रशाद और लियाना, अब ये भ लेके गए, तो भीतर दर्शन हो गए, महादेव के कपाट खोल के दर्शन करा दिये, पर संतोष नहीं हो रहा था मन को, वैसे तो देखो, संतोष करना चाहिए, जैसे दर्शन हो जाए, पर हमें एक बात आजाती है, बार-बार ब्रजवासी होने की, लाला, कचु करपा कर देख रहें, तेरो मित्रे, विश्वनाद भगवान, या ति कहदेनेक हमें इस पास बुलाए ले, हम दर्शन करके बाहार आने लगे, तब एक व्यक्ति आया, महाराज जी, आप आजाओ, मैंने क्यों, वह आप जाके महादेव को श्परश कर लो, थोड़े देर उनके पास बैठ लो, मैंने सही मैं, बोले हाँ, चलो, लेके गए, खोल के कपार, दुलाई चल रही थी सब्तुरुशी आरती के लिए, हमको जाके वहाँ बैठा दियो, बोले अब आप बैठ के खूब श्परश करो, महादेव का खूब मैनी जय हूँ, यही तो आनन्द चाहिए, यह बावना से मेरे पास आता है, मेरे सामने आकर के भी उसका अहम नश्ट नहीं होता, ठाकुर जी के सामने जाएं तो हम यह भी एक बार को भूल जाएं, कल थाकुर जी के सामने जब मैं गया तो यहां कथा मैं बोलके गया था, कि महादेव के निच ठाकुर जी श्री राधा अध्भुत आनंद हुआ थाकुर जी के सामने जाकर के तो यह भी भूल जाओ कि हम कौन है इतनी भी स्मृति आपको ना रहे वहाँ पर भी अहम भाव है मेरी साड़ी खिच रही है मेरे कपड़ा खिच रहे है मेरे यह हो रहा है मुझे घुटन हो रही ना थाकुर जी के सामने जाके तो बस शुन्य हो जाओ कोई और भाव ने थाकुर जी कहते हैं जो अहम भाव में रहता है हिंसा की भावना से आता है और केवल दूसरों को दिखाने के लिए मेरे दर्शन करने आता है मैया वो तामसी भग्त दूसरा ठाकुर जी बताते हैं राजस भग्त ये राजस भग्त का लक्षन कैसा होता है तो बगवान श्री कृष्ण केते हैं मैया कि विशयान विसंधाय यस ऐश्वर्यम इववा अर्चा दावर्च ये द्यों माम प्रथक भावस राजस ठाकुर जी कह रहे हैं राजस भग्त का लक्षन क्या है मा जो केवल सांसारिक अईश्वर्य की कामना से मेरे पास आता है जिसको केवल सांसारिक संपत्ती चाहिए अईश्वर्य चाहिए यस चाहिए नाम चाहिए कीरती चाहिए केवल इनी कारणों से जो मेरा दर्शन करता है मैया और दूसरा लक्षन इसका बताया जो केवल मेरी अर्चा विग्रह में निष्था रखता है और उसके लावा ना मेरे वैश्णवों में निष्ठा, ना संतों में निष्ठा, ना ब्रजवासियों में निष्ठा, किसी में निष्ठा नहीं, केवल मेरे विग्रह में निष्ठा रखता है कई लोगों को मंदिर में देखा विक्रह की तो खूब पूजा करेंगे बाहरा के पंडिजी कोई गाली दे रहे हैं बाहरा के बरजवासियों कोई सुना रहे हैं बाहरा करके संत महापुरुशों कोई सुना रहे हैं आपकी भक्ती कभी स्विकार नहीं होगी जो केवल सांसारिक संपत्ती की कामना करता है मेरे से घर बन जाए, गाड़ी मिल जाए, ये हो जाए, वो हो जाए मेरे ये काम रुके, वो बन जाए भैया एक बात मेरी बहुत ध्यान से सुनो संसार में जितनी भी चीज़ें आप प्राप्त करना चाहते हो सब आपका कर्म प्रदान कर सकता है, हम ठाकुर जी को बीच में क्यों लाते हैं कि आप करवाओ, ठाकुर जी हमको दूसरी कामनाओं की पूर्टी के लिए मिले है ठाकुर जी ये सांसारिक विशयों को देने के लिए नहीं है, वो हमारे कर्म पर है लक्षमी पूजा करने से ही धन भड़ेगा तो बिल गेट्स ने कभी लक्षमी की दर्शन भी नहीं किये होंगे पर आज सबसे ज़्यदा लक्षमी पूरे विश्व में उसके पास है अब तो कोई और हो गया है कोई और आ गया है उपर लेकिन देव देव आलसी पुकारा सुन्दर कान में कहते हैं कि भाई देवताओं के भरो से पड़े रहते हैं वो महा आलसी हैं कर्म की उपलब्धियों की प्राप्ती के लिए ठाकुर जी की आराधना कभी मत करो वो आपके कर्म पर निर्भर होता है ठाकूर जी की आराधना तो केबल उनकी प्राप्ति के लिए, उनकी कृपा की प्राप्ति के लिए, उनके दर्शन की प्राप्ति के लिए करो जो नाम जब करते हैं, परिक्रमा करते हैं, एकादिशी वृत करते हैं और आधी-ाधी वैशनव धर्मों का पैलन करते हैं पर उनके बदले चाहते सांसारिक वस्तू हैं माफ कीजे, आपके द्वारा किए गए वैशनव धर्म वो उच्छ श्रेणी, स्रिष्ट श्रेणी के नहीं माने जाएंगे एक जगे मैं कथा करने के लिए गया तो जैसे सब माला जबते हैं, नाम जब करते हैं आजकल काउंटर आ गया हूँ ऐसे उंगली में लगा रहता है और लोग उस पर बटन दबाते रहते हैं अच्छी बात है, कोई बुराई नहीं हो उसमें देखो, हमारे पुझी पता जी कहते हैं, माला क्या है? साधन है, साध्ध नहीं है, माला साधन है और हम सदा साधन में ही रहेंगे तो साध्ध की प्राप्ति कैसे होगी? दिल्ली से बनारस आना, फ्लाइट क्या है? साधन है साध्ध क्या है? बनारस तो साधन, जब मैं साधन से उतरूंगा, तब तो साध्ध मिलेगा न? मैं साधन में ही बैठा रहूंगा साध्ध कैसे मिलेगा? समझ में आ रही है साधन साध्ध वाली बात? माला क्या है? माला साधन बोले तो फिर इसका साधन का प्रयोग कैसे बोलो इतना जपो, इतना जपो, इतना जपो, इतना जपो कि आपकी स्वांस की तरह जीव पर नाम मड़ाता रहे और एक दिन ऐसा आए कि ये माला छूट जाए और उसके बिना भी नाम चलता रहे ये जीवन के उपलब थी मैंने दर्शन किया हमारे गोवरधन के परम पूझने प्रातस्मर्ण श्री ठाकुर्दास बाबा असी से उपर की आयू में जब भगवत धाम को प्रस्थान किये तब उनके प्रस्थान से कुछ समय पहले ही मैंने दर्शन किया मुझे तब नहीं पता था जब मैं कथा करने लगा तब मुझे उनका इस्मर्ण आया तो जब मैं दर्शन करने गया थाकुर्दाष बाबा के, तो अच्य तवस्था में पढ़े थे, पर उनकी उंगली ऐसे हिल रही थे, उंगली चल रही थे, और उंगली जैसी चली है, यह क्या हुआ है? एक संग सब के फोन चले? मैंने की भाई एक संग सब के इमर्जेंसी क्या बुकम पा रहा है साइलेंट कल लीजिए अपने फोंग अगर बीच कथा में आप लोग देखेंगे तो जरूर इमर्जेंसी आ जाएगी तो हम क्या ने वेदन कर रहे तो मैं तो भूल और गया साधन और साध्य वाँ भी या तुम कथा सुनते हो है बले यह लेओ तेरी तो साधन और साध्य तो ठाकुर्दास बावा का मैंने दर्शन किया उनका जब मैं दर्शन करने गया अचे तवस्था में थे पर उनकी उंगली ऐसे चल रहे थी पूरे शरीर को पेरलाइज हो गया था पर उंगली ऐसे ही चल रहे थी डॉक्टरों से सब ने पूछा कि जब इनके पूरे पूरे अंग में पेरलाइज हो चुका है ये पूरन रूपे अचेत हो चुके हैं तो ये उंगली क्यों चल रहे है बोले ये हमारी साइंस परे की बात है कि आज शरीर पूरा चेत हो गया लेकिन नाम ने फिर भी उनको नहीं छोड़ा नाम अभी भी चल रहा है भगवन नाम अभी भी उनके जीवन में आश्रे लेके बैठा और उनकी स्थिती देख करके ऐसा कहता बनता था कि अब ये ठाकुर्जी का स्मरण नहीं कर रहे हैं ठाकुर्जी इनका स्मरण कर रहे हैं इनका स्मरण हरी कर रहे हैं ये पावा विश्राम अब तो ये विश्राम कर रहे हैं इनका स्मरण ठाकुर्जी कर रहे हैं कुछ भी कर लो द्यान से समय आप कुछ भी कर लीजे पर दीनता और आपके भीतर के जो विकार हैं वो तब तक शुद्ध नहीं होंगे जब तक आप वैश्नव सेवा में निष्ठा नहीं रखोगे क्योंकि ठाकुर जी की सेवा से भक्ती तो बढ़ जाएगी लेकिन दीनता नहीं आ पाएगी दीनता समझते हैं सरलता सहचता दीनता ज्यादा चलकपट नहीं ज्यादा चतुराई नहीं यह सब कब आते हैं हमारे भीतर, जब हम जुकते हैं, और ठाकुरुजी के सामने जुकना जुकना नहीं माना जाता है, माफ कीजेगा, क्यों? ठाकुरुजी को आप चाहे पकोडी खवाओ, चाहे कचोडी खवाओ, चाहे पूरी खवाओ, चाहे रोटी खवाओ, वह चाहे सब पालेंगे, लेकिन संतों की सेवा में तो आपको देखना पड़ेगा कि जो इनको भाए, वो ही दो जो इनको प्रिय लगे, वो ही दो हमारे नाना जी एक कता सुनाते थे मुझे ओजल सी याद है, बहुत सारे प्रसंग सुनाते थे, उनके अब याद आते हैं, एक बार एक व्यक्ति के याँ कोई संत पधारे, कोई गुरू पधारे और वो संत पधारे गर्मी के महीने में जेष्ट, जेष्ट के महीने में आये, बहुत गर्मी होती है तो घर में पधारे तो उसने बढ़िया घड़े में ठंदा ठंदा पानी मुझे करनी है सारे काम तो उसने आकर कि सब देखा ये गुरु जी का सतकार कैसे कर रहा है पुष्प विच्छा रखें बड़िया ठंडा घड़े में जल रखा हुआ है गुरु जी को नवाने के लिए उसने बड़िया ठंडा ही बना रखी है बलो गुरु जी इशनान करेंगे सबसे पहले उसके बाद उनको ठंडा ही पिलाओंगा अब ये सब पड़ोसी देख रहा था गुरु जी आए पुष्पों से स्वागत किया ठंडे जल से इशनान किया गुरु जी ने ठंडा ही पी गुरुजी बड़े प्रसंद है, बोले वाई, हम तुमसे बड़े प्रसंद है पड़ो सी आया, बोले महाराजी कभी मेरे घर भी पधार हो बोले अभी तो हमारा सब बुकेंग है, हम आएंगे, कब आओगे बोले तुमारी आएंगे शुशिर में, ठंडी में आएंगे ठीक है, सोच लो क्या हुआ होगा है गुरुजी के लिए ठंडे घड़े में जल भरके रखे गुरुजी आएंगे इसी से इसनान करेंगे और पर गुरुजी के लिए बड़िया उसने ठंडा ही बना के रखी है गुरुजी को जही पिलाएंगे गुरुजी घर में आए, आकर के जैसे शनान करने के लिए गया गुरुजी बोले ये तो बड़ा ठंडा जाएंगे गुरुजी नहीं आप उसके आँ भी नाये तो मेरे या नाना पड़ेगा गुरुजी बोले नहीं नहीं इससे नहीं नायेंगे नहीं उस पर जादा करपा कर रहे हैं मैं सब समझ रहा हूँ आपकी बात उसके यहां ना लिए मेरे यहां नहीं नहोंगे कैसे नहीं नहोंगे गड़े उठाके उसने नहीं नवा दिया गुरुजी विचारे कपकप आ गए बोले लो अप ठंडाई पी ओले अरे चाय पिला भया गरम दूद पिला मर जाएंगे हम ठंड लग रही नहीं आप उसके यहां तो आप लसी पी रहे थे हमारे यहां चाय माग रहे हो नहीं पीनी तो पड़ेगी हुआ क्या गुरुजी को निमूनिया हो गया भया ठाकुरुजी की सेवा बड़ी सरल है वैश्नवों की सेवा बड़ी कठे मैं यह हिर्दे में दीनता आना सहजता आना और सरल भाव आना यह तो वैश्नव सेवा से आता है ठाकुरुजी की सेवा से नहीं आता है आपको पता है गजेंद्र मोक्ष की कथा जो आती है ना यह गजेंद्र जो था ये अपने पूरु जनम में ठाकुर जी की खूब सेवा करता था पर वैशनव सेवा नहीं करता था हुआ क्या? एक दन ठाकुर जी की आराधना कर रहा था और तभी कोई संत आ गए संत आए उसको पता चल गया कि कोई संत आए है लेकिन फिर वी ठाकुर्जी की सेवा ही करता रहा एक बार भी एक च्छन के लिए यह नहीं बोला कि महराजी विराजो मैं अभी आ रहा हूँ दस मनट का समय दो आप विराजो आसन लगाओ किसी से कहता जला दी पिलाओ मैं अभी आ रहा हूँ उसको पता था कि संत आये लेकिन फिर भी अब इनकी और सेवा करूँ मैं अपनी सेवा में वेस्त हूँ थाकुर जी कोई करने लगा उनको देखा भी नहीं केवल इस बात का उसको अपराध लगा कि अगले जनम में वो गजिंद्र बना हाथी बना वेष्नव अपराध बन्दू कभी ना बने हमसे इसलिए थाकुर जी की सेवा एक दिन को थोड़ी सी पहले से कम हो जाए चलेगा लिकिन कोई वेष्नव हो वेष्नव किसको कहते हैं वेष्नव का मतलब क्या होता है वैशनव मतलब अपने रूप से, अपने स्वभाव से, अपने गुण से, अपनी वानी से, किसी भी रूप में ठाकुर जी से सम्मंद रखता है, वो वैशनव है आप एक दूसरे के सम्म वैशनव हो, माफ कीजिए, अभी तक आप में से एक दूसरे के घर आप जाते हो, तो ऐसे मिलते हो, जैसे सखा अधी, लेकिन एक छण के लिए ऐसे मिलो, जैसे कोई वैशनव आया है, प्रणाम करो तिलक है, गले में कंठी माला है, हिर्दे में नाम है ठाकुर जी का, चिंतन में भगवत कथा है, वैशनव है, उसका वैशनव रीती से स्वागत करो वैशनव तो वैशनव सेवा ही हमको सिखाती है ठाकुर्जी की सेवा से ज़्यादा कुछ सीखने को नहीं मिलता है ठाकुर्जी की सेवा तो कोई भी कल लेता है डलिया में लिए गूम रहे ठाकुर्जीयों को सेवा तो उनकी भी हो रही है लेकिन नहीं ठाकुर्जी की सेवा आसान है वैश्नव सेवा कठेन है वो करना प्रारम करो तो भगवान कहते हैं ये राजस बक्त जो है केवल मेरी मूर्ती में निष्ठा रखता है इसके इलावा मेरी किसी भाव में निष्ठा नहीं रखता ये भी मुझे प्रिया नहीं है मैया आप श्रिंगार कैसा करते हो चपन भोग कितना धराते हो ठीक है अच्छा है करनाची पर उसके संग संग वैष्नव सेवा का भाव भी संथ सेवा का भाव भी आपके एड़दे में होना चाहिए संथ पधारे वैष्नव पधारे उस समय ये भी विचार मत करो की प्रत्वी पर धूल पड़ी है प्रणाम करो कि भक्तन में मती भक्तन में गती संत चर्ण रज सदा लुभाने गिर्धर जब अपनों करे जाने हमारे व्रज में एक भक्त हुआ जब वो सारे वक्तों से मिलता सब अपने ठाकुर जी की बात बताते हमारे लाल जी ऐसे हमारे ठाकुर जी ऐसे वो चुप चाप बैठा रहता सब बोलते तू क्यों नहीं बताता तेरे ठाकुर जी कैसे है तेरी सेवा कैसी चलती है बोले बस भड़िया चलती है मेरों को बतान नहीं मैं अपने ठाकुर जी का दर्शन किसी को नहीं कराता तो क्यों नहीं कराता वोल कोई मेरे ठाकुर जी को देखके ये नहीं बोले ये कैसे ठाकुर जी इसलिए मैं नहीं कराता अब तो सब को और ज्यादा लगे कि इसके ठाकुर जी देखो ऐसे कैसे ठाकुर जी है वहि पिल्कुल नहीं बोलूगा, चलो, लेके गया कुटिया में, जैसे कुटिया में लेके गया, तो एक सिंहासन पर एक छोटा सा मटका रखा था, और मटके के ऊपर चंदन लगा, रोरी लगी, माला लगी, सब बढ़िया सजा धजा के वो मटका रखा था, बोले कहा है ठाकुर जी बोले जे बैठे मटके को दिखाया बोले ये रह तो ना चाहते हुए उसको मुक से निकली गया ये कैसे ठाकुर जी मटका वारे ठाकुर जी बोले इससे कही थी न मत बोलना ऐसे बोले अरे भाईया यार गलती हो गई लेकिन बता तो सही ये कैसे ठाकुर जी है मटका बोले मटका नहीं है हमारे वरंदावन में जितने भी संत आते न और जब वो चल के चले जाते हैं तो उनकी रज में खटी करके इसमें भर लेता हूँ और उनी संतों की चरन रज को मैं नित्य अपने शामा शाम के रूप में देख करके बोले इसमें कुछ कण सफेद हैं वो श्री किशोरी जी हैं कुछ कण शाम हैं वो इस शाम संदर हैं मैं रोज इनीकी अर्चना करता हूँ और इसी से रज निकाल के माते से, गले से, मुख में लेके और इसी के सामने वेट के सेवा करता हूँ ऐसी संत सेवा बंधों वैश्नव संत ब्रंद, भक्त ब्रंद, विप्र ब्रंद, ब्रजवासी ब्रंद इन सब में अवगुण देखना ये एक प्रकार से हमारी भक्ती का लेश है हमारी भक्ती उसी दिन से कम होने लग जाएगी जिस दन आप उनमें अवगुण देखो ठीक है किसी से हर तरीके के लोग है भाई रामण भी जब आया था सीता जी का हरन करने संती बन के आया आजकल कल योग में बड़ा खतरनाक है संत वेश में रामण भी घूमते हैं परन्तु हम इतने विवेकी तो बन सकते हैं कि हमारी दृष्टी पता कर लेगे कौन वास्तवेक है कि कौन असाधार ने सत्संग क्या करता है बिनु सत्संग विवेक न होई राम कृपा बिन सुलभ न सोई यही विवेक देता है सत्संग कि हमारी दृष्टी पड़े और देखते ही हम समझ जाएं कि यह वास्तवेक है परन्तु एक बात और बताएं सत्संग इतना विवेक भी देता है कि यदि कोई पाखंडी बनके केवल संत घूम रहा है तो उसके प्रतिवी हीन भाव न आवे उसकी भी भेश का सम्मान हो क्या जानकी जी को नहीं पता था कि यह रामण है को विश्पस्ट उनको जानकी है राम वल्लभा है उनको सब पता है लेकिन केवल भेश के कारण सिता जी ने हरन करने दिया रामण की ताकत कर ले केवल भेश सिता जी ने उसका सम्मान किया कि संत भेश में आया है ऐसी बंदुओं भेश का स्वरूप का और वास्तविक संतों का इन सब का बोध सत्संगी कराता वही विवेक है और यही विवेक रामजी की करपा के विविना नहीं मिलता है इसलिए आपको प्राप्त हो र पाहें संत वैश्णवों को देखो और उनको प्रणाम करो तो बगवान कह रहे हैं कि राजस भक्त जो होता है ये केवल मेरी मूर्ति में निष्ठा रखता है मेरे वैशंव संत वरंद भक्तों में कोई इसकी निष्ठा नहीं आप मूर्तियों की बात कर रहे हैं संत महात्माओं की बात कर रहे हैं एक बार श्रीमद वलवाचारी जी महराज श्रीजी बावा की सेवा करके जैसे ही निवरत्त हुए तो अपने कक्ष में बैठे थे चार लोग रोते रोते उनके पास आए और रोते हुए कहने लगे हमको सेवा से दूर मत करो हमको सेवा से विमुक मत करो वलवाचारी जी बूले कौन हो भया रोक्यों रहे हो क्या सेवा करते हो तुम नहीं बस आप हमको सेवा से दूर मत करो ऐसा कह करके वे अंतर ध्यान हो गए शुमद वलुवाचार जी महराज ने चार दिन तक भोजन नहीं किया सब ने आकर के प्रणाम करके निवेदन किया वलुभगवन आप प्रशाद ग्रहन नहीं कर रहे कारण क्या है तब उन्होंने बताया चार दिन पहले चार लोग आके रो रहे थे मेरे आगे हमको सेवा से दूर मत करो सब ने पूछा कौन थे वो बोले कि मुझे चिंतन में फिर बाद में समझ आया कि श्री जी बाबा की रसोई बनती है न तो उसमें चावल धोये जा रहे थे और धोते समय जब चावल का मान अलग किया गया पानी अलग किया गया उसमें चार दाने चावल के भी नाली में चले गए और ये चारों रोते रोते मेरे सामने आये कि हमको सेवा से दूर मत करो हम भोग लगी वस्तू को ऐसी छोड़ देते हैं अरे भया ये अन्न के कन भी जड़ चेतन हर वस्तू ठाकुर जी की सेवा में प्रस्तुत होती है वो वह भी महा अपने जगनात पुरी में जब 15 दन के लिए महा प्रभु जी का दरशन नहीं होता जेश्ठ पुरुनमा के बाद उसके बाद महा घरगर के लोग घर में भात बनाते हैं और भात बनाके जहां से श्री मंदिर दिखाई दे वहां पत्तल पर केला के पत्ते पर चावल भात रखके और भात को ही जगनात जी का रूप मान के उनके प्रणाम के महा प्रशादे गोविंदे इस आक्षाद गोविंद है सोचो यहां पर ठाकुर जी के सन्मुक पदराने वाली सबजी दाल चावल तक को वैश्नव माना जाता है ऐसी वैश्नव सेवा रिती है लेकिन ठाकुर जी कहते हैं जो केवल मेरी मूर्ती से मतलब रखता है और किसी भाव से कोई उसको मतलब नहीं है ऐसे को मैं राजस भक्त कहता हूँ यह भी मुझे प्रिय नहीं और उसके बाद आता है सात्विक भक्त तीसरा भक्त तो पहला तामसी राजस सात्विक सात्विक भक्त का लक्षन क्या है कर्मनिरहार मुद्श्य परस्मिन वात दरपनम अगवान कह रहे हैं जो प्रतिक क्रिया कर्म करने के बाद में श्रेय मुझे को देता है कोई उपलब्दी उसने प्राप्त की संसार के लोग तो आके उसको बदाईयां दे रहे थे भईया तुमने इतनी बड़ी उपलब्दी प्राप्त की परंतु वो नेत्र बंद करके मेरा इस्मरन करें भोले ठाकुर जी सब आपकी क्रपा है हमने कुछ नहीं किया सब नात की क्रपा है हमारे वश में कुछ भी नहीं है कोई उसकी योग्यताओं की प्रसंसा करे उसके कर्म की प्रसंसा करे उसके स्रेष्ट भावों की प्रसंसा करे वो हर स्थिती में केवल यही भाव रखता है कि नहीं केवल क्रपा है मेरे पास तो यह योग्यता है यह नहीं ठाकुर्जी ने मुझे पर करपा कर दिये तद अरपणम अपनी प्रत्तिक क्रिया का अरपण मेरे चरणों में कर दे कोई भी काम बन गया कोई क्रिया बन गयी कोई उससे श्रिष्ट भाव हो गया सब के पीछे केवल यही रखे ठाकुर्जी ने कराया है कर पाकी न न होती जो आदत तुम्हारी तो सूने ही रहती अदालत तुम्हारी जो दीनों के दिल में जगह तुम ना पाते तो किस दिल में होती इफाजत तुम्हारी कृपा की न होती जो आदतु है ठाकुरी जी बड़े कृपा लिए उनकी कृपा से ही हम सब कृपा करें मैं अपनी कथा करने के बाद में ये विचार करूं मैंने कथा सुनाई और मेरी कथा से इनको इतना आनंद आया मेरे से बड़ी मेरी बुद्धी से बड़ी मुर्खता कोई नहीं होगी कि मैं अपनी उपर विचार करूं मैंने कथा सुनाई ना ठाकुर जी ही अहिरदय में विराजमान हो के वानी से सुलंक शिष्ट भगवान वचाम से में भागवत में लिखा कि वक्ता के मुक से ठाकुर जी ही बुलवाते और एक और बात आप सोचो कि आज की कथा तो मैंने बड़े भाव से सुनी मेरे अंदर एक-एक शब्द आ गया आप नहीं सुन रहे थे श्री जी ही आपके एड़े में बैठ करके एक-एक भाव को आपको सुनवा रही थी वो चाहती थी कि आप सुनो और सुन करके जीवन में लागू करो हमारा सुनना, सुनाना, चलना, फिरना हर कर्म के पीछे ठाकुर जी की करपा है ऐसा भाव जो रखता है महिया वो सात्विक भकत है भगवान महिया बोली आपको वो प्रिय है ठाकुर जी बोले हाँ प्रिय तो है पर अति प्रिय नहीं है जैसे कई लोग हमको अच्छे लगते हैं लेकिन कई लोग ऐसे होते हैं जिसको बिगएर हम एक पल रह नहीं सकते हैं वो अति प्रिय कहलाता है भगवान बोले अति प्रिय यह भी नहीं है हाँ अच्छा लगता है कभी-कभी मिल जाए तो मुझे बहुत बढ़िया लगता है सुख मिलता है ऐसे विक्ति को देखके मुझे अच्छा लगता है पर ऐसा नहीं है कि मंदिर में आया और मैं उसको हर्दे से लगा लूँ वो तो चौथे प्रकार के भक्त हैं मैया बोली तो फिर तुरंत बताओ ये चौथा भक्त कौन सा है जिसको आप भरदे से लगाने के लिए लालाइत रहते हो तब ठाकुर जी बताते हैं आहा निर्गुन भक्त मैया ये निर्गुन भक्त कैसा होता है लक्षणम भक्ति योगस्या निर्गुन स्यहदाहतम अहाई तुक्यब्यवहिता या भक्ति पुरुशोत्तम जैसा मैंने एक दिन कुममनदाश जी के लिए बताया था ना उनका पुत्र मर गया और ये ख़बर सुनते ही मूर्चत हो गए सब को लगा पुत्र विरह में मूर्चित हुए हैं लेकिन वो मूर्चित हुए किसलिए थे गुसाई जी ने आके कान में बोले चिंता मत करो सूतक में भी हम तुमको दर्शन करा देंगे सुई जग्गे बड़ी कृपा जीवन में कुछ भी विपरीत अवस्था कुछ भी विपरीत हो जाए फिर भी उसके हिर्दय में कोई विचलित्ता ना आवे उसकी सब चीज में प्रधानता एक ही होनी चाहिए कि शाम सुन्दर मुझे दिखें बस वो जैसे भी हो बस वो मेरे रहे उनके बगेर में एक छण भी रह नहीं सकता ऐसी विचार धारा जिसकी बन जाए अब बरतपुर के भी यहां वैश्णव बैठें बरतपुर में कथा थी तो वहां अमने एक कथा सुनाई थी एक भगवान के भक्त हुए मदन मोहन जी के भक्त थे ते काले खान काले खान के विश्वे में कथा इतनी सुन्दर कथा काले खान की एक विजातिय विक्ती लेकिन केवल धन कमानी की भावना से मंदिर में जाडू लगाने जाते थे काले खान और मंदिर में जाड़ू लगाते लगाते स्थिती ऐसी हो गई कि अब ठाकूर जी के दर्शन के बगएर एक छण भी रह नहीं सकते अब तो दिन रात महीं जाते एक दिन काले खां की पत्नी बोली अपने खुदा को छोड़ करके तुम दूसरे के भगवानों को पूजने जाते हो इसी लिए तुमारे घर में कोई संतान नहीं है मेरी तुमारी इतनी आई हो गई हमारे कोई बालक नहीं है क्यों कि खुदा को तुमने कभी कहा ही नहीं कि बालक दो उसके पीछे पड़े रहते हैं दूसरों का देवता है वो तुमारी क्यों सुनेगा काले खां थाकूर जी के पास गए बुले नात भगवन मुझे पुत्र की कामना नहीं है बहुत सुन्दर बात है काले खां का चरितर बहुत सुन्दर मुझे पुत्र की कामना नहीं है पर मैं चाहता हूँ ये पत्नी की रोज की चिक-चिक बंद हो ये आपको दोस्द देती है और मेरी और आपकी भक्ती को दोस्द देती है इससे मुझे बड़ी परिशान ही होती है ठाकुर जी उसका मुख बंद करने के लिए एक संतान दे दो देखो संतान किस भाव से मागई कि नात मुझे संतान की कामना नहीं पर मेरी पतनी का मुख बंद हो वो बोलना बंद करे आपकी मेरी भक्ती में दोस्ट देखना बंद करे वो रोज कहती है आप खुदा से मागो इन से मत अरे आप ही मेरे खुदा हो आप ही मेरे सरवश्व मैं आपके बगर किसी के पास नहीं जाओंगा मुझे नहीं चाहिए मैं फिर कह रहा हूं मेरी पतनी का मुख बंद हो वो कभी आपके उपर उंगली न उठाए इसलिए एक संतान दो ठाकुर जी बंदवों सब जानते है कि कोई चालाकी कर रहा है कि वास्तविकता थी कालेखा की और ठाकुर जी ने कालेखा को एक संतान प्रधान कर दे घर तो नाच रहा था कि घर में संतान हुई काले खान नाच रहे थे कि अब पत्नी भगवान से कुछ नहीं बोलेगी काले खान तो नाच रहे थे बड़े आनन से पत्नी बोले इतना नाच रहे हो बेटे का मुख देखा बोले देख लोगा उसमें क्या जाता है तुमने बेटा तो अभी तक देखानी फिर भी नाच रहे हो काले खान तो इसलिए नाच रहे थे ना कि कुछ बोले ना आठ साल का हो गया बालक लेकिन बंदू भक्त के जीवन में सब बढ़िया बढ़िया चले थाकुर जी को इसमें मजा नहीं आता डोलते हैं घर के लोग ऐसी हमाई ठाकुर जी है अगर सब इजी इजी चल रहा है ना भक्त की जीवन में तो इनको मजे नहीं आते यह फिर मिर्च का तड़का मारते हैं उसमें और फिर महाराज छींकता डोलता वो दर-दर काले खां के साथ वही हुगा एक दिन काले खां मंदिर में खड़ा था आठ साल का इनका बालक हो गया यह मनाजी के तड़ पर बालक खेल रहा था और खेलते हुए इस बालक को एक काले सर्प ने डस दिया और काले सर्प ने जैसे ही डसा महाराज बालक दोड़े-दोड़े काले खां के घर आ गए काले खां की पतनी को आ करके बताया जैसे पतनी को पता चला पतनी दोड़ करके बालक के पास गई फिर बालक को अचे तवस्ता में देख काले खां के पास गई लेकिन काले खां तो सामने खड़े मदन महंजी को देख रहे ते पीछे से पतनी जब बोलने लगी तो काले खां के नेत्रों से आंसु निकले लेकिन आंसु इसी शिकायत में निकले तभी मैं कहूं इतना बढ़िया बढ़िया क्यों चलाए सब लाल जी मिल गया चैन आपको ये क्या कर दिया आपने उनको ये चिंता नहीं थी कि पुत्र को सर्फ डस गया उनको ये चिंता थी कि अब पता नहीं कितने दिनों के लिए मैं ठाकूर जी के दर्शन से फिर दूर हो जाऊंगा और कहीं मेरे पुत्र के ये दि प्राण नकल गए तो तो मेरा मंदिर मेरी पत्नी छुड़वा देगे वो यहां तो मुझे बिलकुल ही नहीं आने देगे खूब रोय मदन मोहन जी को देखके पत्नी बुरा भला सुनाने लगी अरे पूरे दिन इसी के सामने खड़े रहते हो अरे जल्दी चलो तुम्हारे पुत्र के प्राण निकल जाएंगे काले खांजी दोडे अपने पुत्र को जाकर के देखा अचे तवस्था में पड़ा था पत्नी ने कहा था किसी ओज़ा के पास ले चलो या किसी ओज़ा को ले आओ लेकिन काले खांजी को ले करके नहीं आए किसी वैद्ध्य ने वहीं खड़े हुए उनके पुत्र को देखा और बता दिया वो लेकि इसके तो प्राण निकल गए अब ये जीवित नहीं है पत्नी क्रोधित हो गई और अपने बालक को लेकर के मदन मुहंजी के मंदर गई और थाकुर जी के सामने रख दिया अपने पुत्र को और रख कर के बोली तुम बहुत कहते थे ना कि इनों नहीं दिया है तुमारे पुत्र को इनोंने दिया है तुम यही जीवित कर दें इसको तब काले खाने कुछ पंक्तियां गए और उन पंक्तियों को गाते हुए कहा नाथ अंतिम पंक्ति उसकी बड़ी सुन्दर है हिंदूओं के नाथ हो तो मेरा कोई दावा नहीं पर हो जगत के नाथ तो मेरी सुद लीजिए ए नाथ यदि आप केबल हिंदूओं के ठाकुर जीओ कोई बात नहीं पुत्र मर गया सब सहूंगा आपका दर छोड़ दूँगा लेकिन मैंने तो लोगों को आपको जगतनाथ बोलते हुए सुना है हिंदूओं के नाथ हो तो मेरा कोई दावा नहीं पर हो जगत के नाथ तो मेरी सुद लीजिए मेरे पुत्र को जीवित इसलिए मत करो कि मेरा पुत्र है इसलिए कर दो कि कहीं मेरा आपके दर पर आना बंद ना हो जाए और ऐसा कहते ही काले खांके सामने अचे तवस्था में मूख से जहाग निकल रहा था पुत्र के विश लग गया था जैसे ही ये बात कही इतने में पुत्र उठकर के बैठ गया वो पुत्र के बैठते ही सब लोग वहाँ पर जयजयकार करने लगे पुत्र खड़ा होते ही अपने पिता के पास गया पिता जी पिता जी काले खांने पूला हां, कहो, बले कि वो कहां चला गया, बले कौन, बले एक बालक आया था, एक बालक मेरे सिर पर हाथ फिर रहा था, मैं उसी की गोद में लेटा हुआ था, बड़ा सुंदर था, उसके कटाक्ष नेतर थे, बड़ी सुंदर मुस्कान थी, उसमें से बड़ी प्यारी सुगंदी आ रहा ही दी पिताजी, वो मुझे खेलने के लिए बुला रहा था, वो बालक कहां चला गया पिताजी मुझे तो उसी के साथ खेलना है काले खाके नेतर सजल हो गये, हृरदे से लगा लिया, और कहा आओ गोधी में बैठो दिखाऊं वो बालक कहा है गोदी में बालक को लेकर के द्वार से ही मदन मोहन जी को दिखाया वो रही सामने देखते ही बालक नहाल हो गया वो लेकिन हाँ यही आये थे यही मेरो को गोदी में लेकर बैठे थे बंदुवा सानसारिक लोगों के लिए ये विशे बड़ा कठिन है परन्तु भक्तों के लिए ये विशे सर्वस्रेष्ट है क्या थाकुर जी कह रहे है भाया उसको संसार से मतलब ही नहीं होता उसका सर्वश्व में हूँ वो उठते भी इसलिए कि हम कृष्ण को देखेंगे वो सोते भी इसलिए कि कल पुना उठकर के कृष्ण को देखना है वो भोजन भी इसलिए करते हैं कि कृष्ण प्रशाद है वो स्वांस भी इसलिए ले रहे हैं कि हमें वरंदावन जाना है हमें शामा शाम के दर्शन करने हैं अपनी प्रतिक इंद्रिये को केवल मेरे लिए ही रखते हैं इसके अलावा मेरे से अतरिक्त उनकी और कोई इच्छा नहीं कामना नहीं होती मैया वो निर्गुन भक्त है और ये मुझे सबसे ज़्यादा प्रिये है ये मुझे सबसे ज़्यादा प्रिये है शाम सुन्दर सदा हमको प्यारे रहें हम उन्ही के रहें वो हमारे रहें शाम सुन्दर सदा हमको प्यारे रहें हम उन्ही के रहें वो हमारे रहें हम राधरमन सदा हमको प्यारे रहें हम उन्ही के रहें वो हमारे रहें काव भाव से बंदों आज विश्राम है सुथ्सों का जितनी आचना करनी आज कर लो के रहे हो हमारे रहे जिस डगर से मुरली आ की धुन आएगी उस डगर से मुरली आ की धुन आएगी उस डगर पे उमरी आ एकट जाएगी उस डगर पे उमरी आ एकट जाएगी ऐकव अमारी इमाताजी नागपूर वाली कल आई इन्होंने एक बात कहीं महराज जी हम नागपूर में जहां से आए महां पे सब रस्म सराव और पर यहां जब आये तो यहां पे सब की इच्छा तो थी लेकिन थाने तो क्या किया बोले हमने यहां सब को फिर गवा गवा के गवा गवा के सुना सुना के सब के अंदर एक भाव प्रगट किया मतलब यही बात है मुरली की धुन वहां आ रही थी यहां नहीं थी तो हमने यहां भी बजवाना शुरूख किया मुरली की धुन क्या है बंद्व ये कथा क्रम ये वैश्णव चर्चा ये भगवद लीला गुणानुवाद यही वन्शी की धुन है वास्तों में कल्यूग में वन्शी धुन क्या है वैश्णवों की और हमारे ब्रज के या पूरे भारत वर्ष के विशिष्ट कथा कथा ही धुन है ठाकुर्जी की वन्शी के जिस प्रकार द्वापर में कृष्ण वजाते तो वह वशिद्व गोपियों के चित्त सारे तिमिर दूर कर देती थी आज कल ये कथा सब के इरदे के तिमिर दूर करती है तो ये वंशी से कम है क्या कि इसलिए हम तो वहीं रहेंगे जहां कथा है जिस डगर से मुरे लिया की धुन आएगी जिस डगर से उस डगर पे उमरिया इकट जाएगी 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 उनकी तस्वेर मन में बसाए रहें हम उन्ही के रहें वो हमारे रहें मुह माया की नदिया बही जा रहें मन की ममता को खीचे चली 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 जा रहें इस मोह माया की नदिया के या तो हम बिलकुल बीच में पड़े हों मतलब पूरे मोही पूरे कामी क्रोधी लोवी साभ हैं हमारे बीतर या पर भले हम इसके किनारे आ गए हों नात हम भवर में रहें या किनारे रहें हम उन्ही के रहें वो हमारे रहें हम उन्ही के रहें वो हमारे रहें हम उन्ही के रहें वो हमारे रहें प्रेम पियुश की धार बहती रहें नित्य घन शाम रसनाई कहती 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 रहें अपने तन मन को मोहन पेवारे रहें हम उन्ही के रहें वो हमारे रहें शाम संदर सदा हमको प्यारे रहें हम उन्ही के रहें वो हमारे रहें हम उनी के रहे हो हमारे रहे हम उनी के रहे वो हमारे हम सदा उनी के बने रहे और वे भी सदा के वल हमारे बंदु औं, गोपिया यही कहते है राश पंचा ध्याइब में एक बार जब ठाकुर जी ने उनको पतिब्रता नारियों के धर्म समझाए न, तो गोपियां खड़ी-खड़ी सुनती रही, पती को नहीं छोड़ना चाहिए, बच्चों की सेवा सदा करनी चाहिए, और माता-पिता का घर और ससुराल इनकी निश्था, बात बताने लगे पत गोपियां सब बोली, अब हम बोलें, भगवान बोलो, बोलें आप हमको क्या समझते हो, हम कोई व्यवचार नहीं है, अपने पतियों को छोड़के आपके पास कोई व्यवचार के कारण थोड़े आई हैं हम, ना थ, हमें आपके श्पर्ष की भी अभिलाशा नहीं, आप हम से मिलो, ऐसी भी हमारी एकांग्षा नहीं, आप हमको सदा अपने पास रखो, ऐसी भी हमारी अविलाशा नहीं, तो भगवान बोलो, फिर क्या चाती हो, बोलें केवल आप कह दो कि हाँ, जैसे तुम मुझे अपना मानती हो, मैं भी तुम्हें अपना मानती हूँ, बस, ये सुनने के लिए आई हैं हम, हम जीवन भर उसी पईवार के साथ रहेंगी, उन्हीं बच्चों की सेवा करेंगी, उसी पती को ये अपना सरवश्म मानेंगी, पर हमारा प्रेम केवल इस बात पर स्थर है, हम केवल ये जानने आई हैं, कि आपने हमको स्विकार किया कि नहीं, नात, हमारा प्रेम कोई सांसारिक प्रेम थोड़ी है, हम बस आप से ये दो शब्द समना चाहती हैं, जैसे हम कहती हैं, आप हमारे, ऐसे आप भी कह दो, तू भी मेरी, तू भी मेरा, बस, आप भक्ती से क्या पेक्षा रखते हो, बंधूं, ठाकुर जी प्रगट हो जाएं प्रगट हो कि आपके संग रहें, परिशान हो जाओगे, इतनी सेवा तो तब कन्नी पड़ रही है, जब ठाकुर जी बोलते चलते नहीं हैं, सोचो यही चलन लगे, बोलन लगे, आप कता सुनके घर गए तो देखो पूरो घर उजड़ो पड़ो, कौन मुल मदुमंगल स् आज, कड़या उल्टी पड़ी है, गेस सिलेंडर उठा के फेंग दिये नीचे, ठाकुर जी तो ऐसे हैं उधम बचावे में, अब द्वापर में सिलेंडर वगेरा नहीं थे नहीं, तो गोपी उनके घर में बिस्पोट होते हैं, ठाकुर जी बहुत उदमी हैं, यह चलते भिरते बोलते नहीं हैं, तब तो इतनी सेवा करनी पड़ती है, सोचो, ठाकुर जी चलने लगे, बोलने लगे, सब क्रिया करने लग गए, कभी-कभी मुझे लगता है, ठाकुर जी हम पर दया करते हैं, इसलिए बोलते नहीं, चलते नहीं, क्यों? बटा यही दया मानलो कि हम बेठे हैं, एक जगे स्थिर होके, हम जादा ही हमने चलन फिलन शुरू कर दिया, तो परिजान हो जाओगे, तो आप क्या पेक्षा रखते हैं उपनी सेवा से, बंदों यहां सब सेवक गणि, अधिकतर वो लोग बेठे हैं, जो सेवा करते हैं, अपने घर में नाम जब करते हैं, ठाकुर्जी की सेवा करते हैं, भोग लगाते हैं, इसलिए यहां की कथा का विशय अधिकतर भक्ती परक है, क्या पेक्षा है आपकी ठाकुर्जी से, ठाकुर्जी प्रकट हो जाएं, नहीं, हम से पूछो तो हमारी एक ही इच्छा है, नात, कभी स्वपन में, य यह सुनने के लिए हम सेवा कर रहे हैं, नात, हमारी इच्छा है नहीं कि आप आओ, गोपियों का यह प्रेम देखो ना, रास पंचा ध्याय में, गोपियां कहती हैं, आप हमको जीवन में कभी मत दिखो, हम तब भी जीवित रहेंगी, नात, हम आपसे कोई काम न करती नही हमारी भी भक्ती से यही उपेक्षा होनी चाहिए कि नात, हम तब तक आपको रिजहा रहें, और आगे भी रिजहाते रहेंगे, बस बीच में कभी संकेत कर देना कि हाँ, मैं तुछ से बहुत प्रसन हूँ, अब प्रसन हूँ, यह भी मत बता दो, आप मुझे अपना मानते होना, बस यह उपेक्षा है, आखरी आशित यही जीवन की पूरण करना प्यारे, क्या, एक बार हिर्दे से लगा लो, ओ मेरे प्रितम, तुम हमारे थे, तुम हमारे हो, तुम हमारे ही रहोगे, ओ मेरे प्रितम, बस एक इच्छा है, बस, इस प्रकार भगवान कहते हैं, मैया, लक्षणम भक्तियोग अस्य, भक्तियोग के सारे लक्षण जिसके अंदर हैं, और, जो अहय तुकी भक्ति करता है मेरी, अहय तुकी भक्ति किसको कहते हैं, बंधू, चाहे कितनी विशम पर स्थिति आ जाए, फिर भी ठाकुर जी का जो प्रेम विश्वास हेरदय में है, वो डगमगाए ना, बंधू, विशम स्थिति आती हमारा सबसे पहले विश्वास खतम होता है ठाकुर जी से, जो हम चाहते हैं वो ना हो, ऐसी स्थिति होते ही, सबसे पहले विश्वास खतम होता है, और विश्वास खतम होते ही हमारी भक्ति नश्ट ठाकुरु जी केते हैं पर अही तो की भक्त कैसा होता है चाहे कुछ हो जाए जीवन में उसके बाद भी कभी मेरी भक्ति उसके हिर्दे से जाए ना ऐसा अही तो की भक्त मुझे प्रिये है हम शिकायतों में लगे रहते हैं आपने जे नहीं किया ठाकुर जी ऐसा क्यों कर रहे हुझे नहीं कर रहे पर वैश्नव का स्वभाव कैसा बंध हूँ कि अगर विपरीत स्थिती भी जीवन में आई है ना तो उसको भी किसी ना किसी रूप से भगवत किरपा समझे जैसे सूर्दास नेत्र नहीं थे सूर्दास जी को सब लोग जाके कहते तुम 24 गंटे ठाकुर जी का भजन करते हो ठाकुर जी ने तो तुमारे साथ कितने श्ठुरता की आँख तक नहीं दी तुमको बताओ ठाकुर जी कितने निर्दे ही बन गए तुमारे लिए दुनिया को देखने के लिए आँख दी तुमको आँखे नहीं दी और फिर भी तुम उस भगवान का इतना भजन करते हो सुरदास मस्कुर आए बोले अरे लाला तु अभी ठाकुर जी के रूप को समझा नहीं भोले कैसे क्या रूप है बोले रूप ऐसा है या हम किसी को वस्तू देते हैं क्यों देते हैं जैसे मा बहर बजार जा रही है तो बजार जाते समय, दो पुत्र हैं, एक बड़ा एक छोटा, दौनों मैंसे किसको घर की चाबी देके जाएगे, बड़े पुत्र को, क्यों? जिम्मेवार है चोटे पुत्र को चाबी भी नहीं देगे, और को तो अपनी संगे ही ले जाए गोध में, क्यों? बालक है, अभी अबोध है बोले हम जिम्मेवारी किसको देते हैं? जो बुद्धिमान हो, उसको देते हैं लेकिन जो गैर जिम्मेवार है, जो ज़्यादा बुद्धिमान नहीं, अबोध बालक है, मैया उसको गोध में लिए, फिर घूमती रहती है बोले अभी छोटा बालक है, कुछ भी खा जाएगा, कहीं भी गर जाएगा बोले भाईया, ऐसा ही हुआ है, तुम सबरे जिम्मेवार हो, इसलिए ठाकुर जी ने तुमको आँक दी, भाईया, गड़ा आवे तो समल के चलना उचाई आवे, तो फलांके चलना हाँ, रस्ते कैसे भी आएं, अपने आप देख के चलना, जिम्मेवारी आएं तुम्हारे पास पर मेरी जिम्मेवारी ही तो ठाकुर जी बोले, एक गहर जिम्मेवार है, इसको तो मैं ही गोद में लेके चलूँगा इसलिए मुझे तो आखे ही नहीं दी है मुझे आख इसलिए नहीं दी, क्योंकि मेरी उंगली पकड़के तो स्वें सामसुंदर चलते हैं आगे-आगे बोले भाईया लाला, सूर्दास, तू अपने आप चलेगो, गिरगरा जाएगो, चल तेरी उंगली पकड़के मैं चलूँगा इसलिए ठाकुर जी ने नेत्र नहीं दिये, तुमको नेत्र दिये मतलब तुम्हारी जिम्मेवारी तुम्हारे हाथ, गड़े में गरे तो गलती तुम्हारी भानी जाएगी पर मेरे को नेत्र नहीं दिये ठाक गुरुजी न क्यों बोले अरे तो ये तो मैं रस्ता बताऊंगा, तु मेरी उंगली पकड़ के चल ऐसी बंदुओं जीवन की हर इस्थिती, हर परिस्थिती वैश्णव का स्वभाव है वो उसमें भगवत कृपा ही समझता है आज अभी इस कथा के बाद ही चिंतन कीजिए, हमारे साथ क्या गलत हुआ, ये गलत हुआ, ये अनुचित हुआ, अब उसको आप कृपा में परिवर्तित करो, ये कृपा थी ठाक गुरुजी के, ऐसा विचार करो हिर्दे में, और देख ना फिर आप, वो कृपा ही लगेगी उसके बाद उस भाव का जब चिंतन करोगे, तब तब नेत्रों में सजल, आशू आजाएंगे कि ये कृपा है ठाक गुरुजी के अहे iki तुगी भक्ती, किसी भी प्रकार के क्रम से, किसी भी प्रकार की विप्रीत वस्था से उसका हिर्दे कभी विचलित ना होता हो ये मेरे भक्त का लक्षा, मया ऐसे निरुगुण भक्त मुझे बहुत प्रीय है क्यों? बोले कि ऐसे निर्गुण भक्त जो सदा सरवदा अपनी बुद्धी, मन, इस्थती सब में मुझको बिठा के रखते हैं मेरी भी मन, बुद्धी, इस्थती में फिर वो ही रहते हैं उनकी सब क्रिया फिर मैं निश्चित करता हूँ, सुनिश्चित करता हूँ कैसे क्या होनी चाहिए एक भक्त का आज इस्मरण करा रही थी सुबए अभी आ रही है इस्मर्ती उसे के गोवर्धन में एक जाडू लगाता था, एक बालक उस बालक को मंदर प्रवेश का अधिकार नहीं था बंधू एक बात बताएं ये हमारे मंदरों में गैर लोगों का प्रवेशादी बीच में बंद क्यों रहा कई मंदरों में आज भी बंद है क्योंकि लोग जाते भक्त बनके और मंदरों में जा करके फिर कुछ अनुचित कृत्त करते थे इसलिए बीच के कुछ कालों में क्योंकि मुगल जब आ गए थे ना भारत में तो ये क्या करते थे अपने सेनिकों को ब्रामण बना के बिजते थे मंदर में त्रिपुंड लगा के चोटी ओटी रखवा करके तब बेजते थे और वही ब्रामण बेष में गए हुए मुगलों के सेनिक गव मामश बांध के ले जाते और मंदरों में जाके गव मामश भेकिया थे ठाकुरजी पर जाके चड़ायाते अनुचित करयाते तलवाराधी छुपा के ले जाते मंदर में जाके तोड़ फोड मचा देते इसलिए फिर बड़े-बड़े मंदिरों में नियम बना दिये गए इनका प्रवेश उच्छत होगा, इनका अनुच्छत होगा, यह जाएंगे, यह सब हुआ बंदो हमारा हिंदू वैदिक सनातन धर्म तो बड़ा सामंजस्य वाला धर्म था यह तो विकृतियां आईएं बीच में हम कितने वर्ष तक गुलाम रहे हैं, आपको पता हजार वर्ष से ज़्यादा गुलाम रहा है भारत ये गुलामी का परिणाम, गुलामों से बचने के लिए हम लोगो ने ये सब नियम बनाए, जो मंदरों में आज कई जगे इन पर प्रशन उठाए जाता, ऐसा क्यों है मंदरों में, इतना भेदभाव क्यों है, ये क्यों हो, फो क्यों हो ये सब पहले नहीं था ये बाद में जबर्जस्ती स्थिती बनी इसलिए करना पड़ा तो एक जाड़ू लगाता था गिर्राज्जी में उसको मंदर में प्रविश्का अधिकार नहीं था तो वो क्या करता था? बाहर बैठ जाता था और मंदर से आने वाले सारे वैश्णवों से पूछता था ठाकुर्जी कैसे लग रहे हैं? ऐसा ही चरित रहता है ताज बेगम का ताज बेगम अकवर की पत्नी हुई उनको भी ठाकुर्जी इतने प्रिया लगते थे पर मंदर में प्रवेश्नी होता था तो प्राचीन काल में भारत में खिड़कियां होती थी मंदरों में वहां खिड़की से जिनको अंदर प्रवेश्नी वो वहां से दर्शन करते थे ताज बेगम को कई जगे दर्शन नहीं होता तो बहार बैठ जाती और दर्शनारतियों से पूछती कैसे लग रहे हैं ठाकुर जी बहुत ऐसे लग रहे हैं ऐसे लग रहे हैं आहा उसी का चिंतन करके अपने चित में और फिर एक सुन्दर चित्र बनाती और चित्र बना करके दर्शनारति से पूछती भाया बस एक बार देख के बता दो ऐसी लग रहे है ठाकुर जी तो दर्शनारती कहते हो रे तुम तो ऐसा लग रहे है कि बिलकुल भीतर के ठाकुर जी का चित्र खीच लाई हो इतने सुन्दर प्रत्यक्ष जैसे ठाकुर्जी भीतर होते थे वैसा चित्र बना देती थी ताज बेगम अंदर तो जानी सकती सुनकर के चित्र बनाती थी और स्थिती ऐसी पहुँच गई ताज बेगम की कि करते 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 अब तो ये हो गया था कि ताज बेगम बिना पूछे चित्र बनाती और चित्र बना के केवल अपने प्रेम के प्रमाण के लिए दरशनारती से पूछती क्या ठाकुर जी ऐसे लग रहे हैं हाँ बिल्कुल ऐसे ही दर रहे हैं अरे हमारी भी दृष्टी ने गई तुमने जो जो माला पेनाई हैं ये भी ठाकुर जी ने पेनी है तब ताज बेगम के नित्र सजल होते कि अब मेरे चित्त में ठाकुर जी बेढ़ गए मतलब जैसा मैं सोचती हूं ठाकुर जी वैसे श्रंगार करते हैं ताज बेगम की इस कथा से हमने एक चीज सीखी, आपको बताएं, आप भी किया करो, ठाकुर जी के कभी मंदिर में जाओ ना तो पहले ही भार से सोच के जाओ, ठाकुर जी अगर आज आपने मुकुट पहना होगा, और उस मुकुट पर मोर पंक लहरा रहा होगा, नीचे सोने की मोती की लर लग रही होगी, या अपने आज नीला वस्तर पहना होगा, या पीला होगा, या ऐसा पटका डाल रखा होगा, कुछ भी, पांच-छे चीज़ें सोच लो, इलमें से कुछ भी मिल गया, तो समझ जाएंगे कि ठाकुर जी, आप हम से प्रेम करते हो, मैं तो बह कादर्मन जी जाओंगा, पहले ही सोच लोगा, आज ठाकुर जी ऐसे ऐसे दिख रहे होंगे, नीले वस्तर पहने होंगे, पीला पटका, अच्छा, हम बड़े चतोर हैं, हम सोच भी 10-5 चीज़ लेते हैं, तो एकाद मेले ही जाती है, हम क्यों ये बात स्वीकार करें कि ठा कि ठाकुर जी हमको मानते ही हैं अपना, इसलिए बहुत सारी चीज़ा सोच लो, पर एक बात बताओ, एक बार ऐसा हुआ था, कि मैंने पांच चीज़ा सोची और पांचों मिल गए, आप विश्वास नहीं मानोगे, उस समय की स्थिती, ऐसा लगा मानो, आकाश में उड़ और कोई नहीं मंदिर में बस राधर्मन जी और मैं खड़े, तो कभी भी दर्शन करने जाओ थाकुर जी का, पहले विचार करके जाओ, थाकुर जी, आज आपका श्रंगार ऐसा होगा, ऐसा पटका पेना होगा, ऐसा होगा, या श्रंगार के अलावा, हर रोज श्रंगार कभी नहीं, कभी-कभी ऐसे सोच के जाओ, आज गुसाई जी कि अगर मुझ पर डिष्टी पढ़ गे, उन्होंने मुझे तुलसी दे दी, उन्होंने मुझे माला पेना दी, उन्होंने मुझे प्रशाद दे दिया, कुछ भी हुआ, तो समझूगा कि आप मुझसे राजी हो लेकिन इसके लिए एक सावधानी पहले ही बता दूँ, अगर आपने जो सोचा वो वैसा कुछ भी नहीं हुआ, तो उदास भी उतने ही हो जाओगे मंदिर में, उदास मत हो ना, कोई बात नहीं, ठाकुर जी आज स्वीकार नहीं, कल करोगे, अगली बार आएंगे तब करो नाथत द्वार में जब हमारे लाल जी का प्रथम जनमोत्सव हुआ, हम श्री नाज जी दर्शन करने ही पहली बार 2019 में गय थे, अभी क्या चल रही है 2023, पहली बार श्री जी भाव का दर्शन में अपने जीवन में 2019 में किया, और प्रथम दर्शन करने के लिए जब गया, तो लाल जी के सामने जब मैं खड़ा हुआ, तो महां भार वैशनव थे, वो सब मुझे को बोले ये बोई वाले भाईया हैं, जन्होंने गोवरदनवाज सांवरे गाया है, मुझे नहीं पता था ये पद वैशनव को इतना प्री है, मैं तो बस नाना जी की आग जाती तो म मैं निश्चित प्राप्त हो जाऊंगा, अब वो बात नाना जी की हमने सुन ली थी, लेकिन उसका कोई ऐसा भाव नहीं था, पहली बार नाथत द्वार दर्शन करने गए, उसके पीछे भी कारण ये था, हमारी सबसे चोटी बहन का ब्या हुआ हुआ, पुष्टी मारगी परिवार में, और वहां नियम है कि विवा होते ही, दमपती नाथत द्वार प्रणाम करने जाते हैं, तो वे प्रणाम करने जा रही थी, उनका मुझप फोना है, वो ले तुम कहा हो, मैंने का मैं एमदाबाद हूँ, वो ले वहां से आ जाओ, चार पांच, चार गंटे वहिया गोवरदनवाज सामरे, मैंने के सुना दूँगा, जैसे ही मैं ठाकुर जी के श्री जी बाबा के सामने कया, मुझे लगा ही नहीं कोई प्रतिमा है, ऐसा लगा कोई ग्वारिया बालक खाड़ा है सामने, और उस समय पद की दो पंक्तियां गाई ही ठाकुर जी के आ मैंने के अरे, ब्रजवासीन से ऐसो कहा बहर इतनी दूर आके बैठके हैं, मैं लाल जी, अम ब्रजवासी खूब सेवा करेंगे, चलो बापिस हमारे संग, ये भाव अपनी आप मनवप्रतम दर्शन में आया, और उसी का परिणाम भार आये, एक वैश्णव ने कहा पायसा, मैंने लाओ, दो, और वो हमको गिर्धरलाईल जी दे गए, बोले लो, ये अब आपके संग सदा विराजेंगे, मैंने की मुझ पर स्रिंगार का सह भी नहीं आता, बोले ये सब करा लेंगे, आप ले जाओ बस, आज तक विराज रहें, मैंने तो कृपा का प्रत्य जैसे ठाकुर जी चाहिए, मैंने की बेटा, ये तो आवेत प्रेम के मूले रे, मैंने की बेटा, पहले प्रेम करो, मैंने की यों मत पूछा करो, कितने के लाए, कहां से लाए, तुम प्रेम करन लगो, ये खुद आ जाएंगे तुमारे पास, और मैंने की ये जो पद है न कि इससे ठाकुर जी को विरह होता है, ठाकुर जी को याद आती व्रजवासियों की, तो श्रिंगार हो जाए, भोग लग जाए, उसके बाद ठाकुर जी खाली वैटने, तब ये पत सुनाओ, ठाकुर जी शेन कर रहे हैं, और आपने पत गादिया, राद बर विचारे रोमेंगे, सुर्व सुर्व करेंगे नाक से, बजवासिन की याद में, इसलिए ये पत तब सुनाना जब ठाकुर जी अवकाश में बैटे हो, खाली हो, कोई लीला नहीं कर रहे हो, लेकिन ये पत बंदुओं रोज सुनाओ अपने ठाकुर जी को, हम आपको विश्वास से कह रहे हैं, हमाई पास तो लाल जी पधार गए, आपके परास प्रत्यक्ष लाल जी आजाएंगे, ठाकुर जी अपने आप आजाएंगे, भक्ति क्या है बंदुओं चिंबक है, और चिंबक में जितनी ज्यादा पावर बढ़ाते जाओगे, नाम जप और अपने साधना से, उतनी जल्दी ये चिंबक का आकरशन करने वाले ये जो लाल जी है, ये दूसरी चिंबक हैं, ये आपकी चिंबक से आके ऐसे अने आठ्द्ध मे पहले हरते है आठ्द द्वार मेंड तो में ठाकुर जी तो इसमें में ठाकुर जी श्र Curry चृ करता था उर श्रिंगार करके, नो बजे आ का मंच पर बेढ़ जाता था में तर्शन करने जाथना नहीं जाता था में शाम को उत्थापन के, ठाके ऑन भू तो प्रतम दिन वो दर्शन करके आया, करके बताया, बुले महराज, मैंने की कैसे आज श्रीजी बाबा कैसे लग रहे, बुले आज ठाकुर जी ने नीलो पिछोड़ा पहनों है, ऐसे पीछे अपने ऐसे धारन कियों है, इतनी सारी माला पहनी है, ऐसा चोक्ता है, और ठाकु यार, मैंने कहीं कि तु श्रीजी बाबा के दर्शन करके आया, यह तु हमारे लाल जी के क्यों करके आया हो, बोले मैं लाल जी के नहीं, मैं श्रीजी बाबा की करके आया हूं, मैंने के यह कैसे होगा, मैं तो सुब अपने लाल जी को ऐसा बनाया हो, और शाम को जब मैं उ अगले दिन हमने ठाकुर जी को लाल पिछोड़ा धराया और अगले दिन मोतियों की हट्री में हमारे लाल जी बैठे मैं कथा करने आ गया कथा करवे के बाद मैं वो बालक फिर मिला मैंने कि हाँ भाई आज ठाकुर जी कैसे लग रहे बोले आज श्री जी बाबा ने लाल पिछोड़ा पेनो है और मोति की हट्री में विराज रहे मेरे हाथ फाओं कहां पे मैंने कि भाई तू यार तू सही जी बता वो ले सही बता रहा हूं मारे जी और शाम को फिर उत्थापन में में दर्शन करने गया तो वैसी ठाकुर जी मैंने का ये कुछ तो बात है अगले दिन में सोचके बैठा मैंने कि आज मैं ऐसा श्रिंगार करूँगा जो श्री जी बाबा धारन इन दनों में करते ही नहीं है तब पता चलेगी और हमने अपने ठाकुर जी को सहरा बान दिया दुला बना दिया अपने लाल जी मैंने कि अब ये जर्वरनी के समय है, अब काई कुछ एरा पहनेंगे ठाकुर जी, और उस दिन ठाकुर जी नीली हट्री में विराजमान हुए, अब मेरे कथा में कम मन लगे, मुझे यो लगे, कब कथा पूरी हो, मैं उससे पूछूं कि आज ठाकुर जी कैसे दिख रहे हैं, कथा प बावने सहरा पहना है, जैसी उसने ये बात कही है, मैं सत्य बताओं, नेत्रों से अविराल अश्रुधार, नीली हट्री में ठाकुर जी विराज रहे हैं, अब भी भी सोच रहा हूं, मेरे रोंग्टे खड़े हो रहे हैं, नेत्र सजल हो रहे हैं, कैसे कृपालू नाथ, ये रीती थी ताज बेगम, उसको अंदर प्रवेश नहीं था मंदर में, तो बहार से अपने हिर्दय का चित्र बनाती थी, और पूछती थी दर्शनार्थियों से, ऐसे ठाकुर जी दिख रहे हूं, तो मैं मानू कि ठाकुर जी मेरे चित्त में, और जब दर्शनार्थी आ अज बेगम, बंधू, हमारी भक्ती यहीं तक स्वीमित रहे, हमें मिलना नहीं है ठाकुर जी से, हमको ये छोटे-छोटे अनुभव से हम जी लेंगे पूरा जीवन, हमको प्रत्यक्ष दर्शन के अविलाशा नहीं है, बस आप इन इन भावों से, छोटे-छोटे भावों कर देते हैं न, कि हाँ मैंने तुझे स्वीकार कर लिया, बस मुझे उसी में सुख है, हमें उसी में सुख है, तो जाडू लगाने वाला एक वैशनव, गोवर्दन में जाडू लगाता, दर्शन नहीं कर पाता था, दर्शनार थी उपर से आते, उनसे पूछता था, आज पगड़ी कैसी, आज माला कैसी, आज श्रंगार कैसा, और जैसा वो बताते, नीचे रज में ठाकुर जी का वैसा मुखमंडल बनाता, वैसी पाग बनाता, और वैसा ही माला अधी धराके, और फिर रज में बनाई गई अपनी कलाकृती को श्री जी बाबा समझ के प्रणाम करता है, आज ऐसे दिख रहे हो, एक दिन, ठाकुर जी के हिर्दे में उससे मिलन की कामना उत्पन होई, और जैसे उससे मिलन की कामना उत्पन होई, तो राजभोग के बाद जब सब दर्शन करके चले गए, पूरा गोवर्दन खाली हो गया, सब लोग जाकर शेन चले गए, एक दो बज़े सब सो जाते हैं दुपेर में, उस समय भी जालू लगाने वाला महीं बैठा, रज में जो ऐसी उसने अकृती बनाई थी ठाकुर जी की उसी का दर्शन कर रहा था, चिंतन कर रहा था, आज ऐसा पिछोडा होगा, ऐसी पाग होगी, ऐसे कुंडल होंगे, ऐसी माला होंगी, और बस इसी प्रकार से चंतन कर रहा था, तभी नेत्र खोल करके उसने उपर गिरिराज परवत पर जब मंदिर के पास देखा, तो ठाकुर जी की मोतियों की माला चमक रही है, पिछोडा च है, हमारे यहां उसको ती बोलते हैं, हाँ सब जगह अलग अलग वो ऐसे डालो, फिर एक पाउं से पकड़ो, कब से तो खेला ही नहीं, बच्पन में खूब खेलते थे हैं, अब की बार लाल जी को उत्सब में एक दिन वो खेल भी खेलेगे, हम लाल जी को उत्सब में सब क करवाएंगा, लाल जी खूब प्रसंद रहें, तो ऐसे श्रीनाथ जी अपनी एक टांग पर उचल ले थे, गिर्राज परवत पर, एक पाउं पर उपर कर रखा, और पाउं पगड़के हो करें, अरे कोई आयो भाया, मेरे कांटों लग गयो, मों को बहुत पीड़ा हरी है, जल्दी आओ, अब वो नीचे बैठा वो बालक, वो देखे ये कौन है, अरे, ये तो मुकटदारन किये है, ऐसी संदर बेनी गूती भाई है, इतनी सारी माला, पिछोडा, अरे, ये तो ठाकुर जी जे सुश्रंगार है, ये कौन है, दुगूर गिर्राज परवत पर देख तो नहीं रहा है, वो कोई नहीं है, उपर ज्यों ज्यों समीप जावे ठाकुर जी की ज्यों ज्यों कमल नैन ठाकुर जी, संदर थोड़ी को चबुक चमक रहो है, माथे को रोरी को चंदन चमक रहो है, ऐसी संदर ठाकुर जी की छटा, देख करके जैसे जैसे पहुंच गया, वही मूर्चत हो गया, ठाकुर जी ने सिर पर हाथ पेरा, भोस में आया, बहुत लाल जी आप ही हो, बहुत हम बे मैं ही हूँ, लाला, मैं तो को यामारे बुला रहा हूँ, मेरे न कांटो लगो पाम में, जल्दी चल निकाल दे आको, ठाकुर जी जिन चरणो को किसी को नहीं देते, सीधे उसकी गोद में पदरा दिये, ले, चरण ते कांटो निकाल दे, उसके हाथ कांपरे, मुख कांपरा है, वो समझ नहीं पारा, मैं क्या करूँ, कहां ठाकुर जी कांटे लगे हैं, ठाकुर जी बोले, पामन के तलवा को ऐसे हाथ से मल के देख, महां मिलेगो, ठाकुर जी के श्री चरण कमलों के तलवे, जहां पर बज्जरां कुषद्वजसरो रुहलांचनाद्यम उत्तुंगरक्तविलसनक चक्रवाल, देवतादी कहते हैं, जिसका इशपर्ष किसी को प्राप्त नहीं होता, वो उस जाडु लगाने के वाली की आले उंगली से निकाले नहीं, और भीतर चलो, अरे दारी के तैने तो और भीतर घुसाय दियो, अब मोकु और पीडा ए रही है, वो लो ठाकुर जी कैसे निकालों, जो एसे ना निकरों, सुन, तू पाम पकड़के और अपने दातन सो निकार, वो लो मेरे प्राण निकल करेंगे नात, इतनी कृपा मत करो, तू तेरे प्राण निकरेंगे, मेरे निकर रहे हैं, जल्दी निकार, जबर जस्ती कृपा कर रहे हैं उसके उपर, और वो कोई कांटा लगा थोड़ी है, बस उस पर कृपा करनी है ठाकुर जी को, उसके मुख के पास अपने चरन दे द अपनी खिरक में डालवाटी बना रहा है, वाकि डालवाटी खावे जाऊंगो मैं, चल, ले चल मुकू, अरे ठाकुर जी, ये सब गोविंद अदास आधी अश्ट सखा, ये लोग बड़े अपरसमे रहते हैं, शुद्धता पवित्रता का बड़ा ध्यान रखते हैं, आप मेरे से छुप गए हो, ये भी इनको पता चल गई, तो मुझे मार देंगे महराच जी, ठाकुर जी बोले तेरसंग में हूँ न, चंता का रखते हैं, चल, अपने कंधा बेठा ले, ठाकुर जी उसके कंधा पे बैठ गए, और सिर पकल लिया, और वो लेकर के जा रहा है, सो तु यही छुप जा, मैं जा रहा हूँ, और सुन यही रुख जाई हो, तिर का जे बाटी में लियाँग, तो भी भूक लगी होगी, ठाकुर जी उतर कर गए, गोविन स्वामी कदम खंडी में जा करके बैठे, गोविन दास बोले, आगे जय जय जय, बोले हाँ आगो, बलत सोच रहे हो आप, यह बारा बजे जो मंदर बंद हुए और चार बजे, यही तो लीला का समय है, ठाकुर जी इसी समय करपा करने जाते हैं किसी पर, यह सोते थोड़ी हैं ठाकुर जी, गवचारन का समय, लीला का समय है ठाकुर जी का, ठाकुर जी पहुंच गया, जेब में भल्ले हैं अपनी, बाके काजे लेके जानिये, खड़ो बचारो, लेके आयो मुकू जहां 5-6-7 सामान्य बाटी खाने वाले लोग होते हैं, ठाकुर जी कम 15-20 तो खाते हैं 56 भोग देखा ठाकुर जी हमाने 100 सो लाला, इतनो बड़ो इतनो सो बाको पेट, और 56 भोग देखा कल कितनो, पूरी नाब भर गई माहराज ठाकुर जी को पेट नहीं है, कुवा है, कितनो खवाय तो बरेन आये खुब प्रेम से माम है, तो गोविन दास ने पहले इतना आटा लगाया था कि उनको पता था कि जलाल जी बीस पच्चीस बाटी तो खामेंगे, और वो भी तब जब राजभोग पाकी आये हैं, राजभोग आर्ती हो गई है, पावे में तो बड़े निपुड हमारे लाल जी, अच्छा एक बात बताओं बंदू, एक बार एक तर्क कुतरकी व्यक्त उसका एक ही उत्तर है, पूरा विश्व भगवान के उदर में है, जब ठाकुर जी का भोग लगता है तब सब का पेट भरता है, यह हम आप सब लोग रोज भोजन कर रहे हैं, इसका परिणाम यह कि ठाकुर जी का भोग लग रहा है, और यदि कोई व्यक्ति भूका सो रहा है, तो निश्चित कोई न कोई व्यक्ति प्रशाद का अपमान कर रहा है, उसी अपमान के वज़े से कोई भूका है, यह पूरा विश्व ठाकुर जी के गर्व में, और आप तो आठ हरव मानवों को जानते हो, जल के प्राणी, जंगलों के प्राणी, हवा में उड़ने व थाकुर जी बोले, अब गोविंदास पेट भरगो हमारो तो, अब हम जा रहे हैं मंदर, अब जाके नेक दिर सोमेंगे, फिर चार वज़े उद्धा पनारती होएगी, गोविंदास बोले, जैसे थाकुर जी खड़े भए, तो थाकुर जी की पीतंबरी इतनी फूल गई, बाटी बल्ले ही जी में, गोविंदास बोले, जै का है रहो थाकुर जी ने गरुकियों, बले कहा, ये इतनी पीतंबरी ऐसी तुमाई कैसे फूल गई है, ये तो तब भूले जब आप नाचो, जो गोल-गोल भूमत तो ऐसी पीतंबरी फूल जाए आपकी, ये इतनी कैसे आप भर रखो भीतर, थाकुर जी बल्ली है, जोन कुछ ना गोविंदास ने पकल लिए, देखे तो भीतर जे ने महराज जो जाए बाटी बर रखी ये जेव को बरजवासा में के गोजा, गोजा बाटी बर रखी है, गोविंदास भूले बाटी जो जब में काई को धर दौड करके गोविंदाज गए तो जाडू लगाने वाला बालक मिल गया थाकुर जी सही सही बताओ पूरी बात कहा है तो उस बालक ने गई गोविंदाज जी मुझे चमा कर दो मुझे बहुत बड़ा अपराद हो गया आज थाकुर जी मेरे कंदा पर बैठके आए को ध्यान रखो विचारो वो तान सेन एक बार पद गावे आयो तो गुसाइं जी ने भगाई दियो वो लेकाई को पहले तांबूल थूक के या शुद्ध मूह सेवा का ठाकुर जी की इतनी सेवा शिष्टाचार को विचार करें और यह ठाकुर ने सबरी सेवा तोड रख बुले यह को कोई अपराद थोड़ी है विचारो यह तो उपर ही ना जावे कोभी गिर्राज परवत पर तुम नहीं बुलायो जरूर बुला है इन नहीं बुलायो थाकुर जी बजमारे तू और बता दे सवरी बातन में अरे तो पर कृपा करिये तू और मेरी शिकायद कर गोविंदास भूले ऐसे काम नहीं चलोगो थाकुर जी बुले बता कहा करूँ गोविंद कुंड में शनान करो शनान करके उपर जाओगे यह बड़े तीन तीन वार नवा नवा के हमको बड़ी अपरस्ता को बात बता में थाकुर जी को सामने शुद्धता ज़ा पवित्र जो नाके जाओ थाकुर जी बुले देख भाईया सरदी को समय कैसी थंडे कोहरा पड़ रहे हैं सूर्य के दरशन ना वह चार देना ते तु मुझ कुंड में अवावेगो ऐसो मत करें चल मैं काम करूँ मैं आचमन कर लूँ अपवित्र हपवित्रो वासरवा वस्थांग यह प्यासरव पिवा यह श्मरेद पुंडरी काक्षम सबाईया अभ्यंतरस्थुची ऐसे जल छिड़काओ करके व्यक्ति पवित्र माना जाता है ठाकुर जी गई गोविन्द कुंड में जल लेके अपनी नाम से अपने आपको पवित्र कर रहे हैं यह श्मरेद पुंडर जाए इक आक्षा, सबाय अभ्यन तरस्त हुच इतने महीं गोविंदास पीछे से घखा दे दियो थाकुर्जी को गेड़ दिये गोविंदकुंड में थाकुर जी माराज गोविंद कुंड में दूब रहे हैं तेर रहे हैं बोले ऐ गोविंदा तो देख लूंगों में आज गोविंदास की बात मान के थाकुर जी बचारी गोविंद कुंड में ना लिये दोड करके मंदर में गए जैसे ही उत्थापनारती भई सो देखी ठाकुर जी के सरवंग अंग से जल चुचा रहा है गुसाई जी बोले जह जह इतनी सरदी आपको पता है श्रीनाज जी साल में तीन या चार बार इशनान करते हैं बस तो बाकी के दिन गीलो कपड़ा करके पुँच दिये जाएं बचाज नेक सो सब बालक है रोज रोज नावेगो तो बीमार पड़ जाये वो इसलिए रोज रोज केवल पुचा जाता है बाकी जनमास्थमी शनान पुर्ण माहादी दो चार साल में दिन हैं उनमें शनान करते ह गोणास जी तो बड़े अंगीठी रखी कंभल अड़ायो गुसाइजी ने गोणास जी आये गुसाइज़ी बोले गोणा तेने ठाकुर जी को धक्का दे दीो गोविंद कुंड में अच्छा तो पहले आके बता दे इनन्हें मैंने कह कियो है अब मैं बता दूंग गोविंदा तु मेरो प्रियना है मेरी शिकायत मत करें गोविंदा जी बता दी गुसाइं जी जाड़ू लगावे बाला के वाक कंदा बेट के घूम रहे इनने शुद्धता पवित्रता का विचार नहीं किया इसलिए मैंने गोविंद कुंड में धक्का दियो तब गुसाइ ऐसे भईया ठाकुर जी के मदर लीला पौने दो हो गए हैं कितने बजे की बस है सब की तीन चार बजे की है सब निकलने हैं हाँ तो अब हम लोग भी भाव से ठाकुर जी को प्रणाम कर लें बंधों बहुत आनंद आया काशी में तिन दिवस्तक ये भगवत चर्चा हरी च सुख मिला हमारी ये सब सखियां हैं श्री किशोरी जी की जिनोंने मिलकर के ये सब सुंदर भाव रखा खूब इनका मन था खूब दिन तक हो खूब हो अच्छे से पर जितना समय मिल पाया आज हमको रात्री विदेश प्रस्थान करना था पर कल ही कारिकरम स्थगित किया बहुत दिन हो गए वरंदावन से गए हुए अब हम वरंदावन सब को सुनाते हैं अब कुछ दिन जाके वरंदावन में आराम करेंगे राधावल्लव जी राधारवन जी विहारी जी के दर्शन करेंगे टटिया स्थान की रजम लोटेंगे संत जनों के पास जा जा करके म मंगल करेंगे फिर उसके बाद लगातार फ्रिकताएं हैं काशी से बंदुम बस एक ही प्रार्थना है हमारी यह भूमी हमको बार बार बुलाती रहे मुझको बहुत प्रिय है काशी मुझे बहुत अच्छा लगता है यहां करके हमारे अवशेक जी तो कल कह रहे थे बालक सब बता रहे हमारे अनुच जी कि महराज जी एक बार लाल जी का जनमोत सब काशी में भी करो आप हर वर्ष जो अलग-अलग स्थानों पर करते हो एक बार आप गंगा जी के तट पर भी करो इस बार द्वारी का में अंतिम दिन हमारे ठाकुर जी के सामने पड़्ची डाली जा अगर हमारे लाल जी को मन भाया तो निश्च्ट अगले उतसव के वैसे तो पांचवा उतसव है मतलो 2025 में 2024 में थाकुर जी का चौथा उतसव है पांचवा है 5 सल के यघे लाला अरे हाँ 5 साल तो यह पांचवा उतसव तो अभी द्वारी का में है तो हमारा एक और था कि हर पंच वर्ष के बाद एक उत्सव नात द्वारा में करेंगे तो शायद हो सकता है 25 वा अब देखेंगे जैसाब जो हो परची डालेंगे लाल जी के आगे आप सब आना द्वारी का 11 से 17 जनवरी 17 जनवरी को ठाकुर जी के आगे चार इस्थानों की परची डालेगी नात द्वारा काशी व्रंदावन और एक इस्थान और जहां की गोवर्धन जहां की परची आएगी वहीं उत्सव होगा अगर काशी की आगई तो कमर कस लेना फिर सब लोग एक साल तक आप लोगों को चैन नहीं पड़ेगा फिर सब विवस्थाओं में लगे रहना कौन सी जगह होगा सब सुख मिले महराज सब लोग पधारें जनवरी का महिना रहेगा ठंडी ठंडी हवा चल रही होगी कौरा पढ़ रहा होगा विश्वनात महादेव पधारेंगे लाल जी आप सब पर ज्यादा कृपा नहीं करें बस इतनी करें कि आप सब के अंतिम समय आने से पूर्व ठाकुर जी का एक बार संपुर्ण जीवन में प्रत्यक्ष दर्शन प्राप्त हो जाएं लाल जी प्रत्यक्ष एक बार हमको दिख जाएं बस ये कृपा अनुग्रह हमारे उपर हो जाएं बहुर हमारी कोई अविलाशा नहीं हम बार बार काशी में आते रहेंगे हमारे बहुत सारे मित्र हैं यहाँ पर अब इनके भाव से भी आते रहेंगे और बाकी हमारे सब के सवन के सबसे बड़े सखा तो हमारे महादेव हैं इन पर कृपा अनुग्रह यह हम पर बनाए रखें आते रहें आओ बड़े भाव से गाओ शामा हिर्दे कमल सों प्रगट्यों और शाम हिर्दे कुभाए व्रिंदावन प्यारो व्रिंदावन शामा हिर्दे कमल सों प्रगट्यों श्रीराधा हिर्दे कमल सों प्रगट्यों और शाम हिर्दे कुभाए व्रिंदावन प्यारो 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 व्रिंदा रहे व्रंदावन धाम प्यारो रहे व्रंदावन धाम रूप को स्वामी प्रगट कियो जाहां रूप को स्वामी प्रगट कियो जाहां राधा गोविंद रूप निधान रूप को स्वामी प्रगट कियो जाहां राधा गोविंद रूप निधान व्रंदावन प्यारो रिल्दावन रूप को स्वामी प्रगट कियो जहां राधा को विल्द रूप निधान रूप को स्वामी प्रगट कियो जहां ये विल्दा मन प्यारो विल्दा मन गोपी ग्वाल सब ही उरधारे बहरत निष्दन कुझ गलिन में ब्रज जन मन सुख थाम ये बहरत निष्दन कुझ गलिन में ब्रज जन मन सुख थाम मदन मोहन को रूप नि रखके मदन मोहन को रूप नि रखके सनातन बल बल जाए व्रिंदावन श्री व्रिंदावन ब्रिंदावन श्री व्रिंदावन व्रिंदावन श्री व्रिंदावन श्री व्रिंदावन ओ गोपिग्वाल सब ही उर्धारे प्यारो गोपिनात हाँ प्यारो प्यारो गोपिनात प्यारो प्यारो गोपिनात ए मधुपन्दित जिने कंथ लगायो मधु पंदित जिन कंठ लगायो जहां है रही जै जैकार व्रिंदावन श्री व्रिंदावन प्यारों व्रिंदावन मधु पंदित जिन कंठ लगायो जहां है रही जै जैकार ब्रिंदावन श्री ब्रिंदावन प्यारो ब्रिंदावन ब्रिंदावन प्यारो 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 ब्रिंदावन प ए रूप सुधा को खान हमारो श्री राधार मन जुलाल व्रिंदावन श्री व्रिंदावन रूप सुधा को खान हमारो श्री राधार मन जुलाल व्रिंदावन श्री व्रिंदावन श्री व्रिंदावन व्रिंदावन श्री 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 व्रिंदावन श व्रिंदावन श्री व्रिंदावन सगन कुल्ज यमुना तट्यायो श्री राधावल लब लाल व्रिंदावन प्यारो व्रिंदावन व्रिंदावन मेरो व्रिंदावन व्रिंदावन प्यारो व्रिंदावन युगल किशोर कुलाड लडायो नवल कुल्ज ही यमाई प्यारो नवल कुल्ज ही यमाई कुल्जन कुल्जन की रजधारे जहां व्यास युगल यशगाई व्रिंदावन श्री व्रिंदावन ए व्रिंदावन प्यारो व्रिंदावन कुल्जन कुल्जन की रजधारे कुल्जन की रजधारे जहां व्यास युगल यशगाई ब्रिंदावन प्यारो व्रिंदावन भुवन चतुर दश की सुन्दरता निधिवन करत बिहार प्यारो निधीवन करत बिहार प्यारो निधीवन करत बिहार ओ ओ शामा प्यारी कुझ बिहारी ओ जय जय शामा प्यारी बांके बिहारी ओ जय जय श्री हरिदास व्रिंदावन प्यारो व्रिंदावन व्रिंदावन मेरो व्रिंदावन शामा प्यारी मांके बिहारी शामा प्यारी बांके बिहारी शामा प्यारी कुझ बिहारी और जय जय श्री हरिदास व्रिंदावन प्यारो व्रिंदावन व्रिंदावन प्यारो व्रिंदावन अभिनाम प्यारो सब्तने धिने को ही उजियारो के हम सब कु प्राणन ते प्यारो और हम सब कु मिलवावे वारो हम सब को मिलवावे वारो हमारो गिर्धर लाल व्रिंदावन प्यारो व्रिंदावन व्रिंदावन ए व्रिंदावन श्री व्रिंदावन हम सब कु मिलवावे वारो हम सब को मिलवावे वारो अमारो गिरधर लाल व्रिंदा मनु प्यारो व्रिंदा मनु प्यारो व्रिंदा मनु प्यारो व्रिंदा मनु प्यारो व्रिंदा मनु मेरो व्रिंदा मनु प्यारो व्रिंदा मनु प्यारो व्रिंदा मनु प्यारो व्रिंदा मनु प्यारो व्रिंदा मनु मेरो व्रिंदा करिए तेन ननंत नन्तवित कोजकी दो सेुखबिक कोब रेरे दिधे कृटना वเ च्र प्रद्टन आपाओंस अन्मजें रहने प्रदीत को थो मर्म् säकालाओ से संप्र 對不對